शिवं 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 नमश्कार आप सबको हमारी चैनल श्रीमा धूम रेमेडीज पर स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे 21 ओक्टूबर साल दो हजार 24 का राशिवर इंदु पंच्यांग के रुसार 21 ओक्टूबर दो हजार 24 सुमवर कार्तिक मां के किशन पक्षी पंचमिति है और इस देन शाम को 6 बचकर 15 मिनट तक चंद्रमा विश्यव परांथ मीथ हूं रासी पर संचार करेगा राहु कर सुबह के साथ बचकर बावन मिनट से लेके सुबह के नौ बचकर तेस्ट मिनट तक मान के चलें और आप कोई भी स्पीचल पॉडक्ट शिवागो डाट कॉम या उंजा डाट कॉम से प्राप्त कर सकते हैं बिलकुल जैनियून अथेंटिक लैब सेटिवाइट और साथ में अविमंत्रे भी यद आप चाहें तो तो चले हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले मेश राशी से मेश राशी के ज़द तक आपको कुछ धन प्राप्त होने वाला है जिसके आप उमीद नहीं कर रहे थे भविश्य को ध्यान में रखकर निवेश की योजनाएं भी बना सकते हैं प्राप्रिटी से जुड़े मामलों में किसी पर आंप बंद कर भिस्वास ना करें आप अपने शहंदार कम्मुनिकेशन स्किल से बाउस को प्रभावित कर सकते हैं सरकारी नौक जी में उपरिये अधिकारियों का समर्थन आपको मिलेगा स्वास्त के प्रतियाज आपको सतर करेना होगा अगर आपको कमर में दर्द है तो दूर करने के लिए फीजियो थेरपी की साहेता लेशिये प्रेंग घुबने जाने का प्लान आज आपको किसी के वश्चत था के कारण डालना पड़ सकता है आप अपने आय और वे के लिए बजट बनाए तो आपके लिए बहतर रहेगा लेगी निदि आपने वेपार में किसी को धन उदार दिया था तो आपको आपस मिल सकता है आ आप किसी दूसरे के मामले में ना बोले तो वही आपके लिए बहतर रहेगा ने तो वह आपको बरा भला भुरा भी बोल सकता है कामकाज ढून रहे हैं लोग को कोई खुशकबरी आ सकती है आज के दिन यह आप गाड़ी चलाते हैं खुद तो आप बिलकुल समाल कर चलाए नए नौकरी के फ्राक्ति हो सकती है जीवन साथी और आपके बीच में एक दूसरी कप्रतिय समझदारी बढ़ेगी जैसे कि आपका दाम पत्त्य जीवन मजबूत होगा प्रेम की इस्तिती में सुधार होगा आपके लिए शुब अंको होगा छे अब बात करते हैं बिश्व रासी की बिश्व रासी के जातक आर्थिक रूप से आज अच्छा है आज के दिन आप सबसे मिल जुन के रहें मीडिया के छेट से जुड़े लोगों सुनारी अफसर प्राप्त होंगे नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए भाग गये तो उध्य जैसा पूरा यह बन रहा है कॉम्पीटर से जुड़े बिजनेस में फाइद मंद इस दीदिया बनेगी आज आप जो करते हैं उसमें सावधाने पड़ते हैं चोट लगने का खत्रा रहेगा मित्तों के साथ आचानक यात्तर पर जाने का निर्ने ले सकते हैं शंतान की ओड़ से कोई सुब शमाचार मिल सकता है विद्यार्थी का ध्यान पड़ाई से भटक सकता है इस समय उनका फोकस बाहरी कतिवीद्यू और मौल मस्ती पर रहेगा आज के दिन काफी भाग दोड़ रहेगी पार्टनर के साथ किसी भीतर की अनबन ना होने दें अच्छा रह सकता है आज के दिन जीवन साथी आपके लिए कोई फायदे की बात करेंगे प्यार में शादी का प्रस्ताओं मिल सकता है आपके लिए भागशाली अंक होगा चार और हम बात करते हैं मितुन दाशी के मितुन दाशी के जाए तक आज का दिन तो बहुत दूसरों के चक्कर में आपका बुरा हो सकता है आज के दिन तो उसका आपको खास ध्याम ड़कना पड़ेगा आज के दिन महजबुन योजनाओं के बारे में चर्चा सूर समझकर करें प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं तो किसी ब्रोकर की बात पर भरुसा करने के बदले अपना रिसर्च करें कारोबारी कतिवीदियां बेवस्तित होंगी आफिस का काम का रोज के तुना में बेह वहां देने से बचे हैं अपने घर से जोड़े किसी अच्छी कवर के लिए आप तयार रहे हैं पती पत्नी दोनों मिलकर घर परिवार की देखर एक समंधी योजनाओं पर विचार करेंगे आज के दिन मितुन राशी के जद तक आपकी कोई गुंग हुई पुरानी मिल सकती है आपको रेश्टरन के बिजनस में इन्वेश्ट करने में लाव होगा आपको अपने जीवन साथ इसको उपहार मिलेगा जिससे कि आप दोनों के संबन में मधूरता बढ़ेगी और दूसरों की बाद भी अच्छे से समझने की कोशिश करें आपको लाव मिलेगा सामने आई समस्याओं को सुल्धाने में आप सफल साबित होंगे कानूनी मामलों में आपको जीत मिलेगी दामपत्त जीवन में कुश कबरी मिलेगी जिन जात्तों को वो टेंशन रहती होगा आयतरी मंत्र का जाब करें रिलेशन्शिप वाले बच्छे नतीजे हासिल होंगे और रिष्टि में प्रेम बढ़ेगा आपके लिए शूबंग होगा नौ अब हम बात करते हैं करकराशी की करकराशी के जाद तक आज आप सट्टे और लॉटरी से दूर रहें नहीं तो नुकसान होगा पार्टनर्श के लिए दिन एकदम बढ़िया है किसी खास इंसान की मदद से आपके रुखे काम आगे पढ़ेंगे रिसर्च और विज्ञान से लुड़े छात्रों को अप्रत्यासित परणाम मिल सकते हैं आप भाहिशारे को बल देंगे और पारिवारी के एकता बढ़ेगी यदि आप घर से बाहर किसी नए काम को करने गए हैं तो अपने माता पिता से आश्रिवाद अवश्य लेकर चाहें आप दिन्चरिया में बदलाओं के कारण अपने स्वास्तिक और ध्यान नहीं दे पाएंगे और आपका कोई पेट समंधिन समस्या हो सकती है लेकिन आप विवाही जात्कों के लिए उत्तम विवाह के प्रस्ता हुआ सकते हैं यदि आप किसी से उधार लेंगे तो आपको आसानी से मिल जाएगा आपके करीमी किसी काम में आपका पूरा साहत देंगे दूशित पानी और खान पानी के विजए से थोड़ी दिक्कत होगी पब्लिक ट्रांस्पोर्ट से यादता करते समय अपने समान को लेकर सतर करें परिवार के किसी मामले पर अपनी पकड़ बना कर रखने की जरूरत है आपके परस्नल काम काफी हद तक पूरे होंगे आज आप पूर दिन रोमैंटिक मूड में रह सकते हैं प्रेमी के साथ आपको डिनर पर जाने का मौका मिल सकता है आपके लिए शुबंक होगा पांच अब हम बात करते हैं सिहरासी के जाद तक आज के दिन कर्ज यादी से दूर रहे बेवसाइक प्रगती के लिए आज का दिन हनुपूल है अपने काम के परती काविर्चित रहे नौकरी पेशा लोग ट्रांस्फर लेने की कोशिश ना करे तो अच्छा रहेगा इस राशी के इंजिनियर्स आज अपने अन्भग का प्रियोग सही दिशा में करेंगे तो उन्हें सफलता जरूर मिलेगी कुछ चीजों से परेज और सतरकता आपको मौसमे बिमारियों से दूर रख पाएगा यात्रा आपके लिए आनन्द दायक और बहुत फायदे बंद होगी कुछ नहीं चीज़े सीखने और समझने में इस समय बिताएंगे कोई भी सफलता मिलने से मन पर संद रहेगा आज के दिन खर्चा जादा होने के उम्मीद है हलंकि आमदनी के बढ़ते साधन से कोई परिशानी नहीं होगी निजी जीवन से जुड़ा कोई भी जोकिम लेने से बचें मन में कुछ नकरात्मक विचार उड़ सकते हैं नकरात्मक चीजों को नियंप्रत करने की कोशिश करें कारेश हित्र में लाब की बजाए मेनत दिख रहेगी दामपत्य जीवन सुख में हो सकता है क्लेशनशिप में पूलजे रहकर खुद का नुकसान नहीं होने दे आपके लिए भागिशाली अंक होगा तीन आज के दिन यात्रा बहुत यह अच्छा रहेगा आप हम बात करते हैं कन्या राशी कन्या राशी के जातक अजधन के मामले में साउधान रहे हैं कॉंप्यूटर से जोड़े बिजनेस में फायदेमंद इस्तीतियां बन रही है वैपार में कुछ नया काम करने के बारे में सोच सकते हैं नौकरी के संदव में आपने से जो लोग बदलाओ की तलाश कर रहे हैं आउसर प्राप्त हने की पूर्ण संभावना है थारेड और अक्थिचाप से प्रवाविद वैक्ति अपने स्वास्त के प्रति विशेश साउधानी बढ़ते हैं सरकारी नौकरी करने वाले लोग किसी अधिकारी किया तरफ पर जा सकते हैं आज आपको अपने कारशेत्र में बड़ी सफलता हासिल हो सकती है आज वहां की पार्किंग सेफ जगब पर हिंग करें आज विरूदी भी आपके तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे समाजिक कारियों में आपकी रूशी बढ़ेगी ऐसा करने से आपको फायदा होगा बच्चों का ज़्यादा समय आज सोसल मेडिया पर भी देगा अच्छा रहेगा कि पढ़ाएंपर ध्यान दें महिलाएं आज अपने घर के कामों से जल्दी ही फ्री हो जाएंगे लव मेड्स के लिए आज का दिन काफी अच्छा रहेगा यदि आप अविवाईत हैं तो आज किसी के तरफ आपका ध्याना करशित होगा बिवाईत लोग अपनी शादी से थोड़ा हूँ महसूस कर सकते हैं आज आपके रिश्यों मंग होगा दो हम बात करते हैं तुला राशी की तुला राशी के जाद तक आज आपको समय की कीमत पहशाननी होगी अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो आपको उसे बढ़ाने के लिए थोड़ी और मेहनत करने के जुरूरत है नौकरी में महिलाओं पर इत्तिक कारभार हो सकता है आफिस का काम अपने जम्मेदारी पर ले रखा है तो गलती न चुएं सहत में थोड़ा बदलाओ दिखेगा लेकिन तकलीफ कुछ देर ही रह सकती है तनाओं को कम करने के लिए किसी शांत जगा पर जा सकते हैं कुछ खर्चा भी होगा आज आपको किसी विदेश में रह रहे है परिजन से कोई शुब सूचना सुनने को मिलेगी लेकिन आपको किसी खास जो परोस के लोग है उनसे बाद भी बाद में पढ़ने से बचना होगा आप संतान की पढ़ाई से समंदित किसी सिक्षाव को लेकर किसी आत्रा पर जा सकते हैं ये दिया किसी से धन उधार लेना पड़े तो बहुत ही सोच विचार कर लें नहीं तो आपको उसे उतार पाना मश्किल होगा अब इविन सोतों को पाकर अपने निवे उसको और बढ़ा सकते हैं आर्थिक मामलों में आप सहज रहेंगे आज के दिन किसी से प्रेम करते हैं तो दोखा मिल सकता है आपके शुबरंग होगा हरा और शुबंग होगा साथ अब हम बात करते हैं बश्रक रासी की बश्रक रासी के जाए तक काम ज़्यादा होने पर पाईवारे एक सुब के लिए समय निकालेंगे इस समय अपने कारक उशल्दा पर पूरे बिस्वास के साथ अपनी उजणाओं के शुरुआत करें बच्चों के साथ दोस्ताना बेवार करें किसी के एसास समबाद करते समय उचित शब्दों का परियोग करना है आपको आच फाइनेंस से जुड़ा काम कर रहे लोगों को मनमताबिक दील मिलेगी आपको बिस्टिस मने उप्रब्दियां मिल सकती हैं आपके सामने कई जिम्मेदारी वाले काम भी आ सकते हैं बेरोजगार लोगों को नौकरी मिल सकती है स्वास्त के परती आज आपको सतर करेना होगा अगर आपको कमर में दर्द है तो दूर करने के लिए फीजियो थेरबी की साहित आ लें बिना किसी मकसद के अनावश्यक किदर उद्र भूनते रहना आज के दिन आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा कारचित में किसी प्रकार की कागजी कारिया आदेश को पूरा करते समय पूरी साउधानी बढ़ते है आज के दिन प्रेम जीवन में बहुत यच्छा दिन कहा जाएगा आप कोई निया वाहन करिदने की सोच रहे हैं तो राहो काल देख कर ही खरीदें अपने साथी के साथ कुछ खालीपन महसूस कर सकते हैं आपके लिश्यों बंक होगा च्छे हम बात करतें धनुराशी की धनुराशी के जाथ तक आज आपको धनलाब हो सकता है आज आप अपने बेवसाय की किसी नई डील को शर्तों के साथ फाइनल कर सकते हैं कामकाज में तरक्की के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसे संपरक सादने का प्रियास करेंगे तो अच्छा रहेगा नौकरी चेंज करना चाहते हैं तो सोच समझ करीं करें पूसक तत्तों से भरपूर स्वादिश्ट भूजन तयार करने के लिए समय निकालें यदि आप कार से यात्रा कर रहे हैं तो आपको सड़क पर कुछ परिशानी हो सकती है आपके मनोबल का अस्तर अच्छा रहेगा आज बिजनिस में परिवर्थन के आसार दिख रहे हैं आफिस में आपकी क्रिटिविटी पहले से अच्छी बनेगी इस राशी के लव में टाज के दिन अच्छा काम करेंगे आज बाग के पूरी तरह से आपका साथ देगा आपके और भाई की बेज किसी बात को लेकर चर्चा होगी विद्ध तुपकरन खरीदने के लिए आज का दिन शुब है आज अपनी कीमती वस्तू को आप समाल कर रखें अब विवाही जात्यकों को विवाह के लिए अच्छे रिष्टे आ सकते हैं रिलेशन्शिप में आज कोई खुशकबरी मिल सकती है आज के लिए शुबंक होगा चार हम बात करते हैं मकर राशी की मकर राशी के जातक आज आचानक लाव और हाने के स्टिती बन सकती है इसलिए जो भी कारे करें उसमें साउल हनी बढ़ते हैं वैपार में अच्छा उशा लाएगा भविश्य को बहतर बनाने के लिए नए कदम उठाएंगे इसलिए के इंजेनियर्स अपने अन्बव का प्रियोग सही दिशा में करेंगे आज का दिन उचाईयों कुछ होने वाला है आप मनरजन के कारिकरम में कुछ सनाय बिताएंगे और परिवार में वरिष्ट सदस्यों के साथ बैठ कर कुछ मातपौन विशे पर चर्चा भी कर सकते है भाईचारों को बड़ावा मिलने से आपसी इतना तनी समाप्त होगी यदि आपको कोई मातपौन कार लंबे समय सेट का हुआ है तो आप पूरा करने की कोशिश करें और पूरा हो जाएगा तकान से बचे रहने के लिए आपको काम के बीच में पानी पीते रहना ज़रूरी है यात्रा करते समय कई कटनाई आने के संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है बिना वज़ा घर के किसी सिदस्य पर वुस्टा करने से बचे है परिवार के किसी नौजवान की शादी तैह होने की संभावना है इस राशी की बिवाहे जा तक अपनी भाशा पर कंट्रोल रखे है प्रेम जीवन में तनाव से दूर रहे है आपके लिशो बंक होगा एक हम बात करते हैं कुम्बरासी की कुम्बरासी के जा तक आज आप अपनी धन का कुछ हिस्सा गरीबों की सेवा में दान करें जिसका आपको लाव मिलेगा बिरसाई के तिवीदियां समंधी कोई कोट केस चल रहा है तो आज उसे सुझाने का उचित समय है लोग लोही के वेपार से जुड़े हैं उनका आज समय अच्छा है नौकरी पेशावेक्ती दफ्तर में जम्मेदारी होने के बावज़ परिवार के लिए समय निकाल पाएंगे अस्तेवार के मौके पर कुछ करीबी लोगों से मिलने जा सकते हैं ये मुलाकात आपको कुछ अच्छे परिणाम दे सकती है समाजी कस्तर पर भी आपको एक नहीं पहचान मिलेगी आज कर कुछ समय बच्चों की समस्यों को सुझाने में वितीत होगा अपनी सफलता का जादा दिखावा न करें या आपके प्रतिनीदियों के बेच इर्श्य की भावना पैदा कर सकता है सौस्थी मानसिक तनाओ के चलते सिर में दर्थ होगा बिजनिस के किसी काम से आपको बाहर जाणा पड़ सकता है आज के दिन समाज में आपका मान परतिष्ठा भी बढ़ेगा आज के दिन जोड़ में किसी परकार के दर्द बढ़ सकते हैं आज अचानक आपकी किसी से रुमांटिक मुलाकात हो सकती है आपके रिशू बंक होगा आठ अब हम मीन राशी की बात करते हैं मीन राशी के जातर कार्थ एक रूप से अच्छा दिन है बैसाई को स्थल पर अपने उपसे दिया निवारे रखें टेंट होस वालों को अच्छा लाव मिलेगा कारशेतर में हर मामले को अपने स्थर से निप्टाने की कोशिश करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा युगा और विर्थ की गतिवीदियों से ध्यान हटा कर अपने कैरियर पर ध्यान दें अपनी डेली रूटीन में आपको बदलाव कर सकते हैं यदि आपके पास माइग्रेन होने का इतिहास है तो दिन के अंत में आपको सिर्दर्थ यह माइग्रेन का अनबर हो सकता है परिवार के साथ किसी खुबसुष जगह की आतर पर जाने का विचार किया जा सकता है आज कुछ समय बच्चों की समस्यों को सुल जाने में वेतीत होगा आपनी सफलता का जाल दिखावा ना करें यह आपके प्रतिनीदियों की बेच इर्श्या की भावना पैदा कर सकता है आपका रुजहान बच्चनात्मक कारियों की तरफ जाता रहेगा आज आप नोबल पढ़कर अपना समय वेतीत करेंगे आज अपने जीवन साथी को कलाब के फूल भी दे सकते हैं आज आपके बेवार से आपका जीवन साथी खुश होंगे कला के छिट से जुड़े लोग का समाच मान समान बढ़ेगा चात्रों पज़ ऑनलाइन कुछ से नया सीखने को मिलेगा आपका स्वास्त पहले से काफी अच्छा रहेगा घर के बुजर्गों का खास क्याल रखें आज आप अपने बढ़ते खर्श को रूपने का नया प्लैन बनाएंगे यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो आज दिल के बाद कहने में सफलता मिल सकती है आज आपका साथ ही दोड़ा चूप रह सकता है बादचीत के जरे किसी भी समस्या का हल निकाले है आपके लिए शुबंक होगा पाँच तो धन्यवाद आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और पनी कमेंट दीशिए जन्यवाद